हलो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम देखेंगे कोकाटील को हैंड फीडिंग का सही तरीका कोकाटील का फूड पाइप उसके राइट साइड में होता है जब हम किसी के साथ हैंड शेक करते हैं तो हमारा राइट हैंड उसके राइट हैंड के साथ मिलता है उसी तरीके से हमारे राइट हैंड साइड से कॉकाटीर के राइट हैंड साइड में हमको food pipe में अपना food डालना है और सिरिंग से धीरे-धीरे food उनके food pipe में push करना है उसी के साथ हमारे लेफ्ट हैंड से कॉकाटीर बेबी के head को भी support देना है एक बार फिर से हम slow motion में ये process को देखेंगे आपको अपने left hand से कोकाटीर के head को support देना है और right hand से धीरे-धीरे food pipe में food डालना है और जैसी आपको दिखे कि कोकाटीर का baby food को swallow कर रहा है आप धीरे-धीरे syringe को push करेंगे और जैसे ही उसने swallow करना बन कर दिया आपको syringe हटा लेना है जो भी excess food उसके face पे लग जाएगा उस food को आपको साफ कर देना है क्योंकि इस food से उसको infection भी हो सकता है कई बार ये food जम जाता है और इतना कड़क हो जाता है कि आपको उस food के साथ में उनके feeders को काट के निकालना पड़ता है ऐसी ही informative वीडियो के लिए हमारे चानल को subscribe करिए जिससे की नई वीडियो की upload notification आपको मिल सके